Good morning students, आज हम रियल इंग्लिश करेंगे। I hope आप सबने अपना होमवर्क कंप्लीट किया होगा। आप सभी अपनी रियल इंग्लिश की बुक ओपन करो। Page number one, chapter one. I hope आप सबको अपने चैप्टर का नेम रीड करना आया होगा। क्या नेम है आपके चैप्टर का? The clever rat. The clever rat. I hope आपने इसे मेरे साथ रिपीट भी किया। स्टूडेंट्स, कल हमने इसे अच्छे से समझा था और अच्छे से रीड किया था और यही मैंने आपको होमवर्क भी दिया था, आपने वो किया भी होगा। आज हम इसमें नाउन सीखेंगे, ठीक है? क्या सीखेंगे? नाउन। मेरे साथ बोलो, एन ओ यू एन. फिर से बोलो, एन ओ यू एन. ठीक है, ये क्या है हमारा नाउन, जिसे हम नेमिंग वर्ड्स भी कहते हैं। क्या कहते हैं स्टूडेंट्स? नेमिंग वर्ड्स। ठीक है, हम नाउन को देखो ये कैपिटल एन से भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं। ठीक है स्टूडेंट्स, अब नाउन या फिर नेमिंग वर्ड्स क्या होते हैं, सभी ध्यान से सुनना। किसी का भी नाम, लाइक आप अपना ही ले लो, अपने पेरेंट्स का, आपके आसपास जितनी भी चीज़ें हैं, देखो ये भी क्या है, ये पेन है, इसका भी नाम है ना अपना, जिसमें से मैं आपको करवा रही हूँ, ये भी क्या है, बुक है, इसका भी अपना नाम है ना। ये सब क्या है, ये सब नाउन है। हर चीज़ का अपना नाम होता है और उसी को हम नाउन कहते हैं। ठीक है स्टूडेंट्स, अब आप इस स्टोरी में देखो, ये कौन है? रैट। रैट है ना, और इसका क्या नाम है अपना? रैटी। रैट और रैटी दोनों ही क्या है हमारे? नाउन है। ठीक है स्टूडेंट्स, अब ये देखो कि ये एक्शन आपको होता दिख रहा है इसमें, ये कहाँ हो रहा है, क्या नाम है इस जगह का? इस जगह का क्या नाम है? रूम। इसे रूम कहोगे ना आप, जहाँ पर ये आप देख पा रहे हो।
क्या है ये? रूम। इस रूम में ये क्या है? आप पूछते हो ना, मैम ये क्या है? ये वॉल है। ये भी क्या है? नाउन। ये क्या है जिसे रेटी देख रहा है? आपको तो अच्छे से पता है ना क्या है ये? चीज़। और ये चीज़ भी क्या है? नाउन। क्या है स्टूडेंट्स बोलो? नाउन। ठीक है। अब ये कौन है? ब्लैकी। ब्लैकी भी नाम है ना, तो ब्लैकी भी क्या हुआ? नाउन। ठीक है। अभी देखो वॉल पर क्या हैंग कर रही है? पिक्चर कर रही है ना हैंग, तो ये भी क्या है? नाउन। ये देखो ये क्या है रूम में? फैन। फैन भी क्या है? नाउन। ये क्या है? लैंप। लैंप है ना स्टूडेंट्स ये ये क्या है? लैंप। और लैंप भी क्या है? नाउन। जो भी आपके आसपास चीज़ है उसका अपना नाम ज़रूर होता है और उसी को हम क्या कहते हैं? नाउन। चाहे वो किसी जगह के बारे में कहो या फिर जहाँ आप बैठे हो उसकी बात करो, ठीक है, वो सब क्या है? नाउन। जिस पर आप सोते हो बेड, वो भी तो एक नाउन ही है ना। ठीक है स्टूडेंट्स, I hope आपको नाउन के बारे में पता लगा होगा। अब आपको क्या करना है, इस पैराग्राफ में अच्छे से नाउन को ढूंढना है। ठीक है, कुछ नहीं करना, पहले इसे रीड करेंगे। देखो एक पैराग्राफ मैं आपको रीड करके बता रही हूँ और आपको बता रही हूँ ये भी कि कैसे आपको नाउन फाइंड आउट करने हैं। ठीक है स्टूडेंट्स, फिंगर रखो। This is a little brown rat. क्या है दोबारा बोलो? This is a little brown rat. ठीक है, क्या है ये? लिटिल ब्राउन रैट है। अब इसमें से आपको नाउन फाइंड आउट करना है। ठीक है, क्या फाइंड आउट करना है? नाउन। देखो यहाँ रैट क्या है? नाम है ना ये, तो ये हमारा क्या हुआ? नाउन। ठीक है, इसके सामने क्या लिखोगे आप? एन। जो भी वर्ड आपको नाउन दिखे उसके सामने आपने क्या लिखना है? एन लिखना है। ठीक है, जैसे देखो यहाँ पर मैट, मैट क्या है? यही है ना मैट जिस पर रेटी बैठा है, जिस पर रेटी आपको दिख रहा है पिक्चर में, यही तो क्या है? नाउन है ना ये। इसे हम क्या कह रहे हैं? मैट ही तो कह रहे हैं। तो मैट भी क्या है? नाउन। ठीक है स्टूडेंट्स, चीज, रेटी, रैट, ये सब क्या है? नाउन। I hope आपको ये टॉपिक क्लियर हुआ होगा। अब आपने क्या करना है, इसके जितने भी पैराग्राफ्स हैं उनमें से नाउन को फाइंड आउट कर कर अपनी नोटबुक पर लिखना है। I hope आप ये अच्छे से करोगे। ठीक है स्टूडेंट, अब हम पेज नंबर टू ओपन करते हैं। आप सभी भी ओपन करो। I hope आप सबने ओपन किया। कल मैंने आपको मैच भी कहा था करने के लिए, आपने किया मैच? अगर नहीं किया तो हम आज करते हैं और इसी से आपके नाउन भी क्लियर होंगे। देखो इसका क्या नाम है, बताओ स्टूडेंट्स। यस, ये क्या है? फैन। देखो उसको फैन से मैच कर दिया। अब इसका क्या नाम है? कैट। क्या है ये? कैट। आपको पता है कि इस तरह के एनिमल को हम कैट कहते हैं, कहते हैं ना? तो देखो मैंने इसको सी ए टी कैट से मैच किया, तो ये कैट क्या हुआ मेरा? नाउन हुआ ना स्टूडेंट्स। अब नेक्स्ट देखो ये क्या है, और ये रेटी को भी पसंद है, पता है ना आपको, हमने पढ़ा था अभी। क्या है ये? वेरी गुड, चीज़। क्या है ये? चीज़। देखो ये चीज़ से इसको मैच करेंगे और मेरे साथ स्पेलिंग भी रिपीट करो चीज़ की। C H double E S E. क्या है ये? चीज़। बोलो स्टूडेंट्स, चीज़। ठीक है, अब नेक्स्ट देखो क्या है ये? रैट। क्या है ये? रैट। तो रैट को रैट से मैच कर देंगे। ठीक है, I hope आपको नाउन अच्छे से क्लियर हो गया होगा। अब हम आगे चलते हैं। फिंगर रखो सबसे पहले, बोलो मेरे साथ, कंप्लीट the following phrases. दोबारा बोलो, कंप्लीट the following phrases. अब हमें यहाँ पर कंप्लीट करने हैं। ठीक है, देखो ये जो आपको फ्रेजेस दिए हुए हैं ये चैप्टर में से ही हैं। तो आपने अगर चैप्टर अच्छे से रीड किया है तो आप बिना देखे बता सकते हो कि इसमें क्या आएगा। ठीक है, अच्छा चलो बताओ क्या आएगा। अ फैट, फिर टू ब्लैंक है ना, ये देखो, तो यहाँ क्या फिल किया आपने? फर्स्ट में फिल किया ब्लैक, सेकंड में फिल किया कैट। ठीक है, ये आपके चैप्टर में से ही है, मैं आपको शो भी करती हूँ। देखो ये देखो, आपको वहाँ फैट दिया हुआ था ना, फैट के साथ टू ब्लैंक थे। देखो फर्स्ट ब्लैंक में क्या फिल किया है? ब्लैक। सेकंड में कैट। I hope आपको वो फ्रेज कंप्लीट करना आ गया होगा। अब हम वापस से पेज नंबर टू ओपन कर रहे हैं, आप सब भी करो। I hope आप सब कर रहे हो मेरे साथ, सबको समझ आ गया होगा ना ये। और ये सामने ही इसकी पिक्चर भी बनी हुई है। ये देखो स्टूडेंट, कैसी कैट है ये? ब्लैक कैट, ठीक है। कैट तो हमारा पता ही है आपको क्या है, क्या है हमारा बताओ? नाउन, ठीक है। अब नेक्स्ट पर आओ, फिर से फिंगर रखो और मेरे साथ बोलो ए, फिर टू ब्लैंक है और फिर क्या लिखा है? रैट। आपको क्या करना है? इसे फिल करना है। तो मेरे साथ बताओ क्या आना चाहिए? और डैश रैट, क्या फिल करोगे? Little brown, a little brown rat, ठीक है। I hope आपने यहाँ पर लिटिल ब्राउन ही फिल किया होगा। अब फिंगर रखो फिर से और मेरे साथ बोलो ए बिग ब्राउन, फिर एक ब्लैंक है, क्या आएगा? फैन। क्या आएगा स्टूडेंट? फैन, ठीक है। अब नेक्स्ट देखो, फिंगर रखो फिर से और मेरे साथ बोलो येलो। अब येलो क्या था? चीज था, चीज था ना, क्या था स्टूडेंट? चीज, ठीक है। I hope आपने ध्यान से सुना होगा। ये तो हमारा पेज नंबर टू है, ठीक है। इसी तरह पेज नंबर थ्री निकालो सभी। देखो स्टूडेंट, इसमें हमें कुछ नहीं करना। सबसे पहले तो फिंगर रखो और मेरे साथ रीड करो। रखी ना सबने? अब मेरे साथ बोलो look at the given pictures. Given होता है दी हुई पिक्चर्स, देखो ये बनी हुई है, आपको देखना है दी हुई पिक्चर्स को, लुक एट करना है। ये देखो ये है ना, ये सब पिक्चर्स को आपको देखना है और उनका नाम बताते हुए आपको जहाँ पर भी वो ब्लैंक कहे करने के लिए फिल, वहाँ आपको फिल करना है। देखो ये कौन है? बेबी। क्या है ये? बेबी, ठीक है। और बेबी के स्पेलिंग में हमें बी के बाद ब्लैंक दिया था और हमें पता है यहाँ क्या आना चाहिए? ए। तो इसलिए यहाँ क्या फिल किया? ए। I hope आपको क्लियर हुआ होगा ये। अब नेक्स्ट देखो ये किसकी पिक्चर है। पहले तो पिक्चर आइडेंटिफाई करनी सीखनी है हमने। ये पहले तो ये देखो ये पिक्चर है किसकी, किसकी है स्टूडेंट्स ये? कार की। जब आपने पिक्चर आइडेंटिफाई कर ली है, अब हम इसकी स्पेलिंग देखेंगे। देखो कार की स्पेलिंग क्या होती है? सी ए आर होती है ना, बट इसने तो हमें सी दिया है और आर दिया, तो अब क्या मिसिंग है? ए। तो अब हम यहाँ लिख देंगे तो बन गया कार। I hope आपको ये समझ आया होगा। ठीक है स्टूडेंट्स, अब इसी के जस्ट नीचे देखो ये किसकी पिक्चर है? हम्म, सोचो, आप सबको आपके बर्थडे पर मिलता है ना ये, क्या है ये? सोचो। गिफ्ट, वेरी गुड। क्या है ये? गिफ्ट। और गिफ्ट की क्या स्पेलिंग होती है बोलो? जी I F T. आप देख रहे हो यहाँ पर जी तो है, एफ भी है, टी भी है, क्या नहीं है? आई नहीं है। तो हम क्या फिल करेंगे यहाँ? आई। I hope आपको पता लगा होगा कि यहाँ पर क्या फिल करना था। ठीक है, ऐसे ही ये देखो कौन है? वेरी गुड, फ्रॉग है ये। ठीक है, फ्रॉग की स्पेलिंग सुनाओ। एफ आर ओ जी। देखो यहाँ एफ भी है, आर भी है, जी भी है, लेकिन क्या मिस है? ओ मिस है, है ना? ठीक है ना, देखो अब आ गया ना ओ। तो ऐसे आपको समझ आ चुका होगा कि पिक्चर को देखकर पहले तो चेक करो कि वो किसकी है और फिर उसकी स्पेलिंग में देखो जो मिस होगा वो फिल कर देंगे। ठीक है स्टूडेंट, I hope आपको समझ में आया होगा। स्टूडेंट्स, आपका पेज नंबर थ्री में आर्टिकल्स भी हैं। देखो ए या फिर एन, ये क्या होते हैं हमारे आर्टिकल्स। हमने अच्छे से सीखा हुआ है कि ए कहाँ यूज़ होता है और एन कहाँ यूज़ होता है, पता है ना आपको? आप सब क्या करना, वोवल याद करना पहले। जब तक वोवल नहीं पता होंगे हम नहीं बता पाएंगे कि कहाँ ए यूज़ होगा कहाँ एन। तो मैं बोल रही हूँ, आप अपनी नोटबुक पर लिखो स्टूडेंट्स, हेडिंग डालो वोवल्स, डेट डालो और मेरे साथ बोलो और लिखो।
लिख रहे हो ना स्टूडेंट्स? मैं बोल रही हूँ, लिखो। ए ई आई ओ यू। फिर से बोल रही हूँ, दोबारा सुनो। ए ई आई ओ यू. ठीक है students, A E I O U. Total कितने हुए बताओ? वेरी गुड, टोटल हो गए फाइव। अब ये फाइव वोवल्स आपको अपनी नोटबुक पर थ्री टाइम्स लिखने हैं, ठीक है? फिर हम कल यहीं से शुरू करेंगे। कल मैं आपको नोटबुक पर लिख कर भी दिखाऊंगी और आपसे पूछूंगी भी कि आपको आए। ठीक है स्टूडेंट्स, कल अच्छे से लर्न करने हैं क्या वोवल्स, और जितना आज करवाया है वो आपको रिवाइज करना है, ठीक है? मेन मैंने आपको यहाँ तक करवाया है ना, और वोवल बताए, वोवल तो लिखने लिखने हैं नोटबुक पर, और ये भी अच्छे से समझकर नोटबुक पर इनकी स्पेलिंग लिखनी है, ठीक है स्टूडेंट्स? पेज नंबर थ्री की बात कर रही हूँ मैं। इन पिक्चर्स को अच्छे से देखना है और फिर नोटबुक पर इनकी स्पेलिंग्स लिखनी है। I hope आप लिखोगे। और पेज नंबर टू में भी आपको फ्रेजेस मैंने अभी बताए थे, वो भी आपको लर्न भी करने हैं और लिखने भी हैं, ठीक है स्टूडेंट्स? और एक और काम भी था, बताओ क्या? वेरी गुड, नाउन का आपको क्या करने हैं, चैप्टर में से नेम ढूंढने हैं और उन पर इस तरह से एन लिखना है, ठीक है स्टूडेंट्स? आपको आपको होमवर्क पता लग गया। I hope आप नाउन को ऐसे अंडरलाइन कर कर उसी के सामने एन लिखोगे, कैपिटल एन लिखना सभी, ठीक है? I hope अपना होमवर्क अच्छे से करोगे और सुंदर राइटिंग में करना सभी काम, ठीक है? ओके स्टूडेंट्स, याद रखना कल हम फिर से आर्टिकल्स करेंगे, कल मैं स्पेशली लिख कर दिखाऊंगी। आज आप वीडियो सुनकर, समझकर, लिखकर ट्राई करना, ठीक है? ओके स्टूडेंट्स, यहीं तक रखते हैं। I hope आपने अच्छे से सुना, समझा होगा, सुना होगा, ठीक है students? Okay, thank you, bye.